हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे HTET 2021 में Biometric verification और Biometric verification किस कैंडिडेट की होगी, Biometric verification कब होगी और कौन से सेंटर बनाए गए हैं। तीनों बातें इस वीडियो में करेंगे। सबसे पहले जिस बच्चे के पास Biometric verification का मैसेज आया, इसका मतलब ये है कि उसका HTET 2021 क्लियर हो चुका है, पहली बात। अब दूसरी बात, जो लिस्ट आई है वो लिस्ट आप देख लीजिए, इसमें आपका नाम है या नहीं है, स्क्रीनशॉट लीजिए। एक सात सौ पाँच पेजेस की ये पीडीएफ है। जिस बच्चे को पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए मेरे, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अदरवाइज आप Bhiwani board, Haryana board of school education Bhiwani की वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? पहली बात, HTET Biometric verification list आ चुकी है। दूसरी बात, जिन बच्चों की वेरिफिकेशन में नाम है उन मीन्स उनका HTET 2021 क्लियर है। ओके, थर्ड बात करेंगे कब से कब तक आपकी Biometric verification होगी। और Biometric verification 20/1/2022 से लेकर 23/1/2022 तक राज्य के सभी 22 जिलों में की जाएगी। ओके, तो डेट क्या है, 20/1/2022 से स्टार्ट हो चुकी है और 23/1/2022 तक HTET Biometric verification होगी, जिन बच्चों का उस लिस्ट में नाम आया। ओके, अब थर्ड बात, कहाँ कहाँ पर सेंटर बनाए गए हैं वो भी आपको बता देते हैं। अब है जिले के हर जिले में एक Biometric verification centre हर जिले में है, तो वहाँ पर जाइए। ये नहीं कि अम्बाड़ा में कोई विद्यार्थी अम्बाड़ा में रहता है, अम्बाड़ा का है उसका रेजिडेंस, और वो अभी एट प्रेजेंट कहीं और डिस्ट्रिक्ट में गया हुआ तो वहाँ पर नहीं करवा सकता। वो करवा सकता, कहीं पर भी आप करवा सकते हो, इसका कोई इशू नहीं है। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट में किसी भी सेंटर पर जाके आप करवा सकते हो अपनी वेरिफिकेशन। ये नाम दिए हुए हैं, कौन से कॉलेज या स्कूल के अंदर डाला हुआ है। करनाल है, डीएवी वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय लड़कों वाला, बॉयज़ बॉयज़ जो DAV government senior secondary school है करनाल, उसमें इस तरह से आप स्कूल का नाम पढ़ लीजिए, उसका एड्रेस देख लीजिए। इस तरह जितने भी टोटल 22 जिले हैं, 22 के 22 जिलों में वेरिफिकेशन सेंटर बनाए गए हैं। आप वहां पर जाइए, अपनी वेरिफिकेशन जरूर करवाएं। 20 से लेकर 23/1/2022 तक ये वेरिफिकेशन होगी। ओके स्टूडेंट्स, किसी बच्चे को और भी कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है HTET 2021 के रिगार्डिंग वो पूछ सकते हैं, और आपका रिजल्ट 26 जनवरी से पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.